हालो ब्युवार्स असराम हानेकूम, अप्रे देख्छें इब्रहेम 360 साथा आछेम इब्रहेम कलील, आसके ट्यूट्यूट्ये माद्ध में आम्रा जान्बू, क्लास 9 इर इंग्रेजी चाप्टर 4 इर 4.3.1 जै एखाने जै नोट्स टा आछे अबंग विभिन्न दरन इर टो इमोशन्स और मोड्स ट्वार्स टा फार्टिगुलार कारेक्टर और सिटुएशन्स तो एखाने बोल्षे जै किवावे निद्रिष्ट चोरित्रप प्रष्थितितिर प्रती लाखोकेर अनभुती आभेग वा मोड्स के प्रती भुली तो करे ता जानतेर भीचेर इस लिटरेरी डिवाईज तोन होच्छे एक्टी साहितिक डिवाईज उस्टु रिफ्लेक्ट दा राइटर एटिटुड एटा मुला तो ब्यबहर करा हुए लाखोकेर मनभुत प्रतीफोली तो करते तुवर्स कारेक्टर एट चोरित्रे सिटुएशन्स कोनो अबस्थान पुरिस्थितिते ता सब्जेक्ट मैटर अब दा टेक्स्ट एक्टी पाथेर विश्वबुस्तु रिफ्लेक्ट करार ख्यात्रे एटोन्टा प्यबहर करा हुए एट हेल्प्स तो मेका रिलेशन्शिप बेटुन राइटर एटर एटा एटी एक्टा लेखोक बापठोकेर सपर्प्रत विडे करते स्वायत्त करेए that influence the reader to have a particular attitude, feelings toward the certain character, situation or text. जा पाटो करेके निद्रिष्ट चोरित्र फोरेस्थी थी बाँ पाथेर प्रोती एक्टी विशेश मनोबब्ब अनुबुती राखते प्रभावितो करे. At the same time, एकोई समय, it guides the reader not to take any unfair tone to any character or text. एटी पाथगतेर कोनो चोरित्र फोरेस्थी बाँ पाथे, कोनो अन्नाय शोर ना ने अर जोन्ना गाइड करे. कोन्ना कोनो शोर ना नेते गाइड करे. It is true that the sometimes the tone may reflects the writer's personal attitude or opinion. एटा सुठीक जे बा सुथ्तो जे, कोनो कोनो बाँ अनेक समय, अनेक समय, tone ता may reflect the writer's personal attitude and opinion. कोनो कोनो लेखो के बेक्तिगता मता मध बा, बेक्तिगता मनोभव ता प्रतिफलन गटाए. But it is less about what the writer feel, more about how the writer wants to, readers to feel. तबे, लेखो की उनुभव करे, शेशंपर के, शेशंपर के एटी कॉम एबं, शेई लेखो पठवक के की बेवे उनुभव करते चान, शेशंपर के आरो बेशी की reflect बाँ प्रतिफलन कटाए. So, to have a better understanding of any text, ताई, कोनो टेक्स अरो भलो बावे भुजर चॉन्न, it is important to understand the tone of the text. अबस्वे टेक्स्टेर तोन बशार्ति भुष्दावे. The tone of the features of writing is like the tone of your voice when you speak or your body language and around another person. The tone of a feature of writing, मानी लेखार ठुक्रू सोर्टी आपनी जखन कथा बॉलेन, तखन आप्रा कंठोसर बाव उन्नो बेक्तिर चार्पा से आपना देट देहेर बासार मतो. If you want to make people laugh, जदी आपनी कुनो लोग के हाशाते चान, you may have light and funny tones of your voice. अबस्वे तखन आप्रार बायसर मत्दे की थाक्वे, माजार भा फानी टाइफेर टोन थाक्ते होबे, भा थाके, which must be opposite. एटा अबस्वे बिपुरित होबे, when you will deliver a fetch of serious information. एटा बिपुरित होबे जखन आपके कोनो गुरुत्यपूर्ण तुथ्थ प्रदान कोरते जाच्छेन. So, before taking, talking or writing, ताई कोनो कथा बोलते, अथाबा लिखर फूलबे, you have to set your tone. अबस्वे आपना के set tone टा set करेनीत होबे. एकोर बुल्षेर, writer use several techniques to convey tone, includings. लैखो की किसू tone ब्याबर करे, tone ब्याबर करते की किसू technique ब्याबर करे. Writer use several techniques to convey the tone. tone टा प्रकाश करते की किसू कोशल ब्याबर करे, शिगुला क्यामन, की की कोशल ब्याबर करे, choice of words. प्रतमच शब्द चयन. Understanding the tone involving picking the right word, शब्द प्रतम की कोशल ब्याबर करे, शडिक सब्द बाचाई की कोशल ब्याबर करे, बाचाई करा एब इन्भाल्ब करा जुरूरी. Another choice of the word, another choice of the word that fit the tone, they wants. और लैखो करा एमन सब्द चयन करें, जादा ते पसंद शूर साते खाफ खाये. Formal writing uses big word, formal writing ये बार बार सब्द ब्याबर करे, and while informal writing is casual. और informal writing मुलोता क्यामन थाके और अनुस्टनिक थाके. This affects how the reader feel about the topics. और एटी पाठोकेर बिशाइटी संपड की की बाबे अनुबाब करे, ता प्रभाभी तो करे. आरेक्टाइ स्टेटेजी मुचे voice of author, पाठोकेर कंचाश्षर, the way a writer talks is important for tone. एक दुन लेखोग जे बाबे कथा बोलें, ता शोरेर जन्न गुरुत पोर्णौ, and it's like their personality. तो एटा तादेर बेक्तित्तेर मतो, how they see thing, how they see thing and how they connect with the reader. माने, तारा की बाबे एग जिनिस गुलु देखेन, एबं की बाबे तारा पाठोकतेर सात संजुक स्थापन करेन, they can sound like an expert or friendly friends. तारा एक्टी विशेशगवा एक्टी बंदुत्तो पुर्ण्य मतो सब्दो करते पारेन, and they might sound thoughtful, strong, funny, even it bit mean. तो एगुलु चिन्ताशिल, बाशोक्ति शेली, बामाजार, एमोन की किछो अर्थो हीन सब्दो होते पारे. This makes the text feel different and helps us understand it better. और ए पठ्ठी के अलादा भूस्ते होले, एटी आर्वभलो कोरे भूस्ते होले, भूस्ते मदर के स्वायाता कोरे. voice of tone, आचा, तरप्रोच feelings, feelings कुण्टा, जे tonality creates feeling in writing. Tonality टा लेखार मध्यी तोईरी होये, tonality creates the feeling in writing. लेखार मध्यी feelings तोईरी होये, from serious to fun. गुरु तरो थे के serious मजार दी के एटा की करे? तरप, it affects how reader feel. एटा मुलोताओ की, पठोकेर उनवोती, पठोकेर feelings प्रभाविता करे. mode and tone works together to set emotions of text. कुनों पठोकेर आभेग सेट करते? मैजाज एबंग शार एक्षादे काच करे. tone shows how the writer feel about the things. आर tone ता की करे? एक जोन लेखो केर, की भीशोय भावब्बे? बा की भावबे शेए उनवोब कोट छे? शेटा की करे? देखाए बा तुले दरे. while mode shows how reader feel when reading. जखन कोनो उनवोथी देखाए, पाठोक्रा पड़ा समय क्यामोन उनवोब कोट छे? क्यामोन फिल कोट छे? शेटा देखाए? tone brings out emotions, शर अभिक भेर कोरे आने, and mode shows how we feel. और mode ता, अम्रा क्यामोन उनवोब कोरी ता देखाए? figurative language, it is figurative रूफकथर भाषा, रूफ़क भाषा, figurative language रूफ़क भाषा, it is the use of word and expressions in usual and imaginative manner. ये टेक्टी, अशब अभिक एबंग कल्पना प्रशुत पद्दुदिते सब्द एबंग अभिविक ती प्रकाश करे. similarly, metaphor are two good type of figurative language. ये खरे figurative language बोलते, similarly अभंग metaphor के बुजेन होए छे. A defied tone allows reader to connect with the writer. एक्टी, संगाईतो सार, बायक्ता संगाईतो tone, फाटक देर, लेखकेर सते, संग्जो स्थापने की करे, अनोमूती दाये. When you read a literary feats, जोकन आपनी साहित्तेर कोनों एक्टी खंडपूर्बेन, you may find different tones like cheerful, lightened, regretful, humorous, pessimistic, nostalgic, melancholic, joyful and persuasive. एक्टी, एक्टी, बिविन्न दर्णे टोनेर कथा बोल्छे, जे आपनी जखन कोनो literary device पोर्बेन, तक्षन एक्टी बिविन्न दर्णे टोन आपनी पाबेन, जामन बिशेश करे. तापरे, now let's know about the different type of tones, usual experience in the text. तावले, एकोन आमरा, आरो, शादरन की छू, टोन समपर्के जेनिनी बो, जे, formal or informal tone. तो, formal and informal tone बोलता आमरा की बोजी? Formal tone is a serious, respectful and professional. Formal tone टा होच्छे, एके बारे, गुरुत पूर्ण, तरपरे, स्रद्धाशिल, एबंग पेशादारित्ते शाथे, जे, टोन टा, रिप्रेजेन करा होए. इट शेर दे इन्फरमेशन केरफुली and objectively. एट पस्ट अबंग उदिश्व मुलग भावे की करा होए? शेर करा होए. Formal language is a precise and organized. Formal language टा मुला टा की थाके? शुनिद्रिश्ट अबंग शुशंगरी ता थाके? Without casual word. एखानी की थाके ना? कोनो alternative शाथार नम्र जे वर्ड गुलाब भावर करिये रिकम casual कोनो word बान official कोनो word थाके ना? It shows authority and expertise and the tone can be neutral and informative, persuasive and instructional. कोत्रित तो एबंग दक्षता देखाए. एबंग निरोपेख्ष, शुर्टी, निरोपेख्ष, तारपरे तोत्थ बोहूल, प्रोरचना मुलग बा, निद्देश मुलग होते पारे. It avoids the personal emotions. एखाने formal text ए personal emotion के एलाउ करा होए ना? Informal text, tone is friendly and relaxed. Informal tone होचे अनास्चनिक tone, जे खाने एटा एक्टा बंदुत्त पुर्ण बा, एक्टा क्या मन थाकबे? शत्चन्द थाकबे, using everybody, everyday words. दोनों दिने जीवन ये वर्ड गुलाए बावर होए, शेगल होचे informal word. It aims to connect with the reader-like, like in a conversation. एक्टा शाधरन जोगा-जोगेर मता, पाठके शाते संग्जुक स्थापन करे. The tone changes, changes based on the relations, context and feeling. आर एक्टा मुलो तो एक्टा चेंज होए, किशेर पुति, फ्रेक्खाफ़ बा, अनभुति रूपरे वित्ति करे एटा पुरिवर्तन होए. जा मने खेने like, humor होईले क्या मन होबे, empathy, तर प्रे nostalgy, nostalgia, हास्वरोज बा, स्वहनभुति, बा, nostalgia. Informal tone is clear and familiar. Informal tone गुला होच्चे, स्पास्ट अबंग पुरिचीत, but less strict than the formal tone. किंटो एकोलो छो अनानस्थानिक शोरेच्छो, कॉम अबंग कोठ हुर. जा एर परासे, non-assertive tone. तो non-assertive tone कुलो असंग लगना शोर. जाना गुखना बोलचे, if a text just present the fact and doesn't use any information or word or convince you. जाना बोलचे, जोदी कोनो पाठ्थ केवल, तोत्थो पुस्तापन करे. अबंग आपना के भुजर जोन्न कोनो तोत्थो बास्वद व्यवर ना करे. तबे एशोर्टी हुच्छे, non-assertive. जमन, I am sorry you lost your ticket. I am sorry you lost your ticket. आमी दुखी तोजे, आपनी after ticket टी हारिये छेन. kindly, give of the bus and get another one. तो आयकोरे, बास्थेके नेमे अरेक्टा निया आशोन. This is an example of non-assertive tone. एटा होच्छे, एक्टा, ओ ध्रियो शोरे रेक्टी उदारोन. जयो, assertive tone कोनो गुलू? assertive tone कोनो होच्छे, ध्रियो शोर. जयो, and if there is no sign of anger. जोदी की थाके? जोदी रागेर चिन्नो ना थाके. and expression is calm and fitzful. मने, एखाने ए अभिवेक्टित जोदी शंतवा, शंति पोर्ण होय. It means the tone is assertive. तोखनी ए टोन्टा होबे, assertive tone. जामन उधर अंदया होए छे, I really like the way you talk to me. आमी एई वेटा पछन्द करें, जामा के बोल सो. and I will thank you for your manner. आमी तुमा के तुमार बद्रतत जन्य दन्यवाद जानाबू. and here the tone is assertive tone. aggressive tone? aggressive tone कुन गुला? Again, aggressive, बोलते हैं आम्रा कुन टोन के aggressive tone बोली? विशेश का आक्रमन अत्तोक tone. Again, if the text attack another person using word or showing anger, राग देखिये कुन वर्ड की करा? जे वर्ड दर एटक करा होये, देखते होता आक्रमन करा होये, राग प्रदस्षन करा होये, and the tone is aggressive. You are terrible liar. तुमा एग्जाम्पल बयानोक मित्था बादी. इजार एग्जाम्पल अग्रेशिव टोन. एखने की तुर राग देखान होये छे. Tone of the Trumpant. बीजुई tone. क्यामन, if the writer shows how the main character overcome difficulties to achieve success, then the tone is Trumpant. जाहन लेखक, मुल्त, शपलल अर्जन नो प्रथीपुली तो शोर्भयबर करे, तखन शेटा होवे बीजुई tone. जाहोक एखने बोलशे calm and thoughtful tone. तो एखने शांत बंग, चिन्तशिल शर कोण्टा. The writer tone is calm and thoughtful when he invites readers to explore the character's feelings and thoughts. जाहन लेखक ही करवे, ता reader के चिन्त भावना गुलू, अन्नेशन करार्जन नो आमंत्रन जानावे. तखने टभवे calm and thoughtful tone. बीटार tone कोण्टा? बीटार tone होच्चे, बीटार बुलते अम्रा की बुजी? बीटार बुलते होच्चे, तिक न तिक तो सोर. tone is the bitter. When the writer shows how the character is upset and disappointed with the word. जखन लेखोग तार tone न माद्द में जे हताशा बा disappointment, बा upset बुजाबे तखनी शेटा होबे बीटा tone. The tone of amusement, the tone of amusement. The tone of amusement carries the tone of amusement as a character discovered the magic or hidden feats. बाने कोनो गोफों बीश होए, अथा मेजिकेर मातो कोनो लुकानू बीश होए जखन देखानू होए, बीश्वय प्रकाश करा होए, तखन शेटा होबे tone of amusement. Excited tone, the writer tone is excited, writer tone तखनी excited होबे, जखन शेटा आमादर के की कोड़े, एक्साइटेड कोड़े, जखने लेखाग की कोड़े, दुशाशी जात्रा कोड़े, अचेना जाएगाए, अब अधेखा जाएगाए, अब जेटा आमादर के की कोड़े, excited कोड़े, शेटा होचे, excited tone. In short, the tone of the text may be various kind, विविन्न, टेक्स्टेर tone विविन्न हुईते पारे, it mostly depends on the word choice writer, so how the reader first see it. एटा मुलोता, reader कोड़ोटा उफुलूब्दी कोड़े पेरे छे, बाकी, ता शब्द चोयन, विशीर बाग लाखोके, शब्द चोयन, रूपर निर्बर करे, मुलोता टोंटा. तो एए इछी लो आसके content परवुटती 3.453.2 दे खरा मंदुन जानिया, आसके मतने लेक हैने शेश कोची, आल्ला हापेस.